हेलो दोस्तों दोस्तों आज हम बात करने वाले हैं सोलर पैनल इंस्टॉलेशन गाइड के बारे में, ठीक है। इसको हम स्टेप बाय स्टेप प्रोसेस के बारे में बताएंगे, ठीक है। तो सबसे पहले जैसा कि आप देख रहे हैं स्टेप वन में जिसे लिखा हुआ है माउंट इंस्टॉलेशन, ठीक है। और दूसरा स्टेप में लिखा हुआ है इंस्टॉल द सोलर पैनल. तो सबसे पहले क्या होता है, स्ट्रक्चर का काम होता है, ठीक है। सबसे पहले स्ट्रक्चर का काम रेडी करेंगे। है डू इलेक्ट्रिकल वायरिंग. उसके बाद जो इलेक्ट्रिकल वर्क होगा, डीसी का वर्क, जैसे उसमें दो दो टाइप्स होते हैं। फर्स्ट होता है डीसी वर्क और उसके बाद होता है एसी वर्क, ठीक है। और उसके बाद इससे कंप्लीट होने के बाद चौथा नंबर होता है connect the system to solar inverter. उसके बाद जो हम लोग ग्रिड तैयार करते हैं उसको क्या करेंगे, सोलर इन्वर्टर से उसको कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। और उसके बाद पांचवा नंबर जो होता है वह वो होता है connect solar inverter and solar battery. हाँ, जिसके पास अगर मान लीजिए बैटरी अगर लगाना चाहते हैं तो वो बैटरी लगा सकते हैं। इसमें दो टाइप हो जाते हैं, इसमें भी पहला होता है ऑन ग्रिड और दूसरा होता है ऑफ ग्रिड। ऑफ ग्रिड का मतलब ये होता है उसमें बैटरी का कनेक्शन नहीं किया जाता है, ठीक है, ऑफ ग्रिड में। और ऑन ग्रिड में, सॉरी, ऑन ग्रिड में बैटरी का कनेक्शन नहीं किया जाता है, ऑफ ग्रिड में बैटरी में कनेक्शन किया जाता है, ठीक है। और छठा नंबर जो पॉइंट है उसमें दिया हुआ है connect solar inverter to grid, ठीक है। अगर हमारा ग्रिड इन्वर्टर है तो फिर हम ग्रिड से उसको कनेक्शन कर देंगे, ठीक है। और सात नंबर में क्या दिया हुआ है, स्टार्ट सोलर इन्वर्टर। जैसे ये सारा कनेक्शन हमारा कंप्लीट हो जाएगा उसके बाद हम क्या करेंगे, हमारा जो इन्वर्टर है उसको हम चालू कर देंगे, ठीक है। तो दोस्तों हम सेकेंड टॉपिक पर आते हैं और बात करेंगे अभी हम रिन्यू एडवांटेज के बारे में, ठीक है। इसका एडवांटेज क्या है, ठीक है। जैसा दोस्तों आप इसमें देख रहे हैं, मैं आपको थोड़ा जूम करके दिखा देता हूँ। देखिए इसमें क्या लिखा हुआ है इसके एडवांटेज में। <clears throat> यह क्या है, रिन्यूएबल दिया हुआ है। Among all the benefits of solar panel the most important thing is that solar energy is truly renewable energy source. ये जो है मतलब हंड्रेड परसेंट रिन्यूएबल एनर्जी है, ठीक है। इसको हम कई बार इसको रिन्यू करके हम उपयोग कर सकते हैं, ठीक है। दूसरा पॉइंट क्या है, रिड्यूस इलेक्ट्रिसिटी बिल। अगर हम गवर्नमेंट की बिजली से कंपेयर करें तो इसका समझिए तो सिर्फ ट्वेंटी परसेंट ही मतलब बिजली बिल आता है। अगर मान लीजिए गवर्नमेंट का अगर ये सौ रुपये होगा तो इसका बीस रुपये आएगा, ठीक है।
था उस थर्ड नंबर पॉइंट में क्या दिया हुआ है, डाइवर्स एप्लीकेशन। इसमें क्या है, मतलब ज़्यादा एप्लीकेशन का भी यूज नहीं किया जाता है, ठीक है। चौथा नंबर पॉइंट देखिए हमारा क्या है, लो मेंटेनेंस कॉस्ट। इसमें मतलब मेंटेनेंस मेंटेनेंस कॉस्ट है ही नहीं, बिल्कुल नहीं है। आप सप्ते में एक बार या दो बार मॉडल को सिर्फ साफ़ कर दीजिए, बस वही उसका मेंटेनेंस कॉस्ट होता है, ठीक है। उसके बाद इसमें क्या है, टेक्नोलॉजी डेवलपमेंट। इसमें इसमें क्या होता है, टेक्नोलॉजी को बहुत ज़्यादा डेवलपमेंट किया जाता है। कॉस्ट मतलब वन टाइम इन्वेस्टमेंट है इसमें, ठीक है। और उसके बाद क्या है, वेदर डिपेंडेंट, ठीक है। वेदर अगर मान लीजिए कभी रेनी सीजन आ गया, ठंडा का मौसम आ गया, तो थोड़ा मतलब इसमें क्या होता है कि मतलब वो वेदर मतलब मान लीजिए कभी बारिश में अगर ओला गिर गिर रहा है, फिर भी हमारा मॉडल जो है डैमेज नहीं होगा, उसको उतना कैपेसिटी दिया जाता है जो वो डैमेज ना हो, ठीक है, उसको भी वो सहन कर सकता है। उसके बाद क्या है, सोलर एनर्जी स्टोरेज is expensive, ठीक है। हाँ, एक चीज़ है इसमें कि मतलब सोलर जो हमारा सोलर एनर्जी जो है उसको स्टोर करना थोड़ा ज़्यादा खर्चीला होता है, ठीक है दोस्तों। तो दोस्तों आज के लिए बस इतना ही, फिर मिलते हैं किसी और टॉपिक को लेकर के, तब तक के लिए नमस्कार।